नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, SIDDHI HINDI VIDHYALAYA की ऑनलाइन सब क्लास में आप सबका स्वागत है। गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्ण। आप लोगों का दिन मंगलमय रहे और हमेशा ही हँसते खेलते रहो, ऐसी शुभकामना के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसके अंतर्गत हम कक्षा तीन विषय पर्यावरण के अंदर पाठ नंबर तीसरा, जिसका नाम क्या है, पानी रे पानी, इसके बारे में चर्चा कर रहे थे। वीडियो को आगे बढ़ाएँ उससे पहले अगले वीडियो के अंदर हमने क्या देखा था उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अगले वीडियो के अंदर हमने पानी की एक छोटी सी कविता को पढ़ा था, उसके पश्चात पानी की उपयोगिता के बारे में और पानी हमारे लिए किस तरह से उपयोगी है ये देखा था, और पानी कहाँ कहाँ से मिलता है। तो पानी हमें नदी, झरने, तालाब और कुएँ के बारे में हमने कई गीत सुने और इनमें से हमें पानी मिलता है। आप पानी कहाँ से लाते हो? तो हम लोग भी पानी कहाँ से लाते हैं? हमारे घर पर अगर शहरों में रहते तो कहाँ से आता है? म्यूनसिपाल्टी के द्वारा आता है ना, नल में। हाँ, उसके पश्चात आपके घर के आसपास पाए जाने वाले पानी प्राप्त करके स्थानों, पानी प्राप्त करने के स्थानों के नाम पर गोला लगाइए। ठीक है, यहाँ शहर में रहते हो तो इन सभी चीज़ वस्तुओं में से कम होगा, लेकिन अगर तुम लोग गाँव में रहते हो तो ये सारे चीज़ वस्तुओं में से पानी आता है, जैसे कि तालाब है, कुआँ, ट्यूबवेल, जलप्रपात, हैंडपम्प, नदी, झरना, नल, टंकी, समुद्र और गर्म सोता। ठीक है, जिसमें से अभी हमारे घर के पास में पानी कहाँ से आता है? नल में से आता है, टंकी में से भी आता है। ठीक है, और कोई अगर अपार्टमेंट में रहता हो तो अपार्टमेंट का उनका खुद का ट्यूबवेल भी हो सकता है, तो उसके द्वारा भी उसके अपार्टमेंट में पानी आता होगा। ठीक है, तो इसमें से कुआँ है, तालाब है, जहाँ से आपके गाँव के हिसाब से आप लोग गाँव में देखो या फिर यहाँ शहर में आपके घर में जिस भी जगह से पानी आता हो आप लिख सकते हो। ठीक है, गोला करना है, लिखना नहीं है। पानी ज़्यादा या कम, अधिक से कम पानी की आवश्यकता के आधार पर नीचे की प्रवृत्तियों को योग्य क्रम में लिखिए। बराबर है, अधिक से कम यानी कि किस कौन सी चीज़ में ज़्यादा पानी की आवश्यकता पड़ती है और कौन सी चीज़ में पानी की कम आवश्यकता पड़ती है। बराबर है, जिसमें पहला है नहाने में, दूसरा है पीने में, तीसरा है घर धोने में, चौथा है खेत में, पांचवा मिट्टी गूंथने में और सातवां खाना बनाने में। ठीक है, जिसमें सबसे अधिक पानी का उपयोग कहाँ होता है? खेत में पानी देने में। ठीक है, दूसरा उपयोग कहाँ पर करते हैं हम लोग? घर धोने में। तीसरा उपयोग कहाँ करते हैं? मिट्टी गूंथने में। बराबर है। चौथा उपयोग नहाने में, पांचवा उपयोग खाना बनाने में और सॉरी, पांचवा उपयोग पीने में और छठा उपयोग खाना बनाने में करते हैं। तो अधिक मात्रा में, क्योंकि अधिक पानी की आवश्यकता कहाँ पड़ती है? खेतों में, फसलों को पानी की अधिक आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो इसलिए खेतों के अंदर इसका उपयोग अधिक मात्रा में होता है। फिर उसके पश्चात घर धोने में, पूरा घर धोने में भी पानी की आवश्यकता अधिक पड़ती है। फिर है मिट्टी गूंथने में, मिट्टी के मटकों को बनाना हो तो उसके अंदर भी पानी की अधिक आवश्यकता पड़ती है। नहाने के अंदर भी पानी की अधिक आवश्यकता पड़ती है और खाना बनाने में और पीने के अंदर पानी की अधिक आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो ये पानी का ज़्यादा से कम प्रवृत्तियों के उपयोग के अंदर क्रम है। उसके पश्चात आगे बढ़ते हैं। तो सोचिए और लिखिए, आपने कभी ज़मीन से गर्म पानी निकलते देखा है? कहाँ? हाँ देखा है। तुलसी श्याम है गुजरात में, वहाँ पर, यहाँ उनाई में जाओ, सापुतारा में जाओ, वहाँ पर गर्म पानी है, गर्म पानी के झरने आए हुए हैं, ठीक है। उसके पश्चात आपके गांव या शहर में से होकर कोई नदी गुजरती है? यदि हाँ तो उसका नाम लिखिए। हाँ, तुम्हारे गांव से भी नदी कोई गुजरती होगी, यहाँ हम सूरत में रहते हैं तो यहाँ से भी नदी गुजरती है। कौन कौन सी नदी गुजरती है? नर्मदा और तापी। आप जानते हो ऐसी अन्य नदियों के नाम? हाँ, हम लोग जानते हैं। जानते हो ना आप सभी भी? गंगा, यमुना, सरस्वती, सिंधु, नर्मदा, तापी, कावेरी, ऐसी कई नदियों के नाम आप लोग भी जानते होगे या सुने होगे। तो हम लोग भी नदियों के नाम जानते हैं, ठीक है। उसके पश्चात सोचिए और बताइए, आपके घर में पीने का पानी कहाँ से आता है? कहाँ से आता है पीने का पानी? म्यूनसिपालिटी से आता है ना, बराबर ना? कहाँ से आता है? म्यूनसिपालिटी के द्वारा आता है या नल से या फिर टंकी में से आता है। अगर लिखना हो तो हमारे घर में पीने का पानी कहाँ से आता है? नल से आता है या फिर क्या लिखोगे, ट्यूबवेल से आता है। पानी पीने के लिए आपको कहाँ जाना पड़ता है? पानी लाने के लिए आपको कहाँ जाना पड़ता है? कहाँ जाना पड़ता है? गांव में होगे तो कुएं पर या हैंडपम्प के पास, ठीक है, जाना पड़ता है। यहाँ पर पानी लाने के लिए आपको नल के पास जाना पड़ता है। पानी लाने में कितना समय लगता है? गांव में अगर घर से थोड़ा दूर होगा तो कितना समय लगता है? पंद्रह मिनट, आधा घंटा, इतना टाइम लगता है, तीस मिनट। अगर यहाँ पर हमें पानी लाने जाना हो तो कितना टाइम लगता है? यहाँ नीचे से अगर किसी के घर के नीचे नल आता हो तो पाँच मिनट लगता है, बराबर। हमें पानी का संग्रह करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? ताकि जब भी पानी ना आए उस समय काल के अंदर या फिर घर में पानी की जो सप्लाई वो बंद हो जाए, तो अगर पानी का संग्रह हुआ होगा तो हम वो पानी का उपयोग कर सकते हैं। आपके घर में पानी का संग्रह कहाँ किया जाता है? टंकी में। कहाँ किया जाता है? हमारे घर में पानी का संग्रह टंकी में किया जाता है। क्या आप और आपके पड़ोसियों का पानी भरने का स्थान अलग अलग है? क्यों? हाँ, अलग अलग है, क्योंकि सबके घर में अलग अलग नल है, इसलिए, ठीक है।
आया समझ में सबको? तो ये था पानी की उपयोगिता के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी, ठीक है। अधिक जानकारी हम प्राप्त करेंगे लेकिन इसके अगले वीडियो के पश्चात। आशा रखता हूँ आज के वीडियो में सबको समझ में आया होगा। वीडियो को सुनने के लिए थैंक यू.